नमस्कार दोस्तों, गैंदरसन चैनल में आप सबों का स्वाकत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि इस्त्रियों का ये अंग कभी भी ना पकरें, वरना आपकी घर आएगी कंगाली बहुती मस्ती से। इसलिए आप इसे इग्नोर ना करें इस वीडियो को और आप ये गलती कभी ना करें। इस वीडियो को पूरा देके आपको समझ में आएगा कि आखिर ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए। तो वीडियो पे बने रहें और पूरा वीडियो को वाच करें तभी आपको समझ में आएगा आखिर कारण क्या है इससे पहले दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो जल से जल सब्सक्राइब करकर बेल घंटी को बजा दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आपको अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके कि आपको अपने घर में अपसुक्सांती बनाये रखने और पैसों की कमी कभी नहों इसलिए क्या क्या करना चाहिए उपाए और क्या ना करना चाहिए जिससे आप अपने घर कंगाली फोने से बचा सकते हैं तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें तो दोस्तों आगे बनने से पहले एक जरूरी बात आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जै महालशमी लिकना बिलकुल न भूले इससे आपको पैसों की कमी कभी भी महसूस नहीं राजा की सोच रखने वाले भी बन सकते हैं भीकारी अगर राजा भी ये काम करते हैं तो उससे भी भीकारी बनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसे लिए आप अभी से इस बात को ध्यान दखें दोस्तों लर्कियों का वो अंग होता है बाल बाल को आप कभी भी लर् इस्त्री का बाल ना पकड़े क्योंकि आपको भी पता है कि महाभारत इसी द्रौपदी के कारण हुआ था दुर्योधन ने जब द्रौपदी का बाल भी चाता तो महाभारत हो गई तो आप समझे सकते हैं कि ये कितना बड़ा पाप है कि कि किसी भी स्त्री का बाल पकड़न अगर आप किसी भी स्टरी का बाल पकरते हैं, तो ये बीवी के वी धान के अनुसार, आप उसका घोर अपमान कर रहे हैं। और जब-जब कोई भी स्टरी का अपमान हुआ हैं, तो भगवान अवतार जडरूर लेते हैं। और उस इंसान को उसकी सजा जरूर मिलती है इसलिए आप इस सजा से बचने के लिए आप ऐसा काम ना करें आपके घर अगर मिया बीवी का जगरा होता है तो आप इस चीज को इगनोर करें क्योंकि जगरा दो दिन में मिट जाएगी लेकिन कंगाली छा गई तो कभी भी ना मिटेगी आपका घर बरवाद हो सकता है आपका हंसता खेलता परिवार बरवाद हो सकता है इसलिए इस चीज को इग्नोर करें और लर्कियां याने किस्तियों का बाल को कभी भी पकर कर घिखने की कोसिस ना करें आज की इंफॉरमेशन इतनी ही थी दोस्तो इसे फॉलो करें और अपने घर खुसियां लाएं मिलते हैं दोस्तो फिर से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार